Hello students of BSc part first, here I am Dr.RAKSHA MISHRA. आज मैं आपका जो लेक्चर लूँगी वो इक्विसिटम को ही कंटिन्यू करेंगे अपन। पहले भी मैं तीन जो लेक्चर ले चुकी हूँ इक्विसिटम के बारे में ही था, जिसमें हमने वेजिटेटिव, इसका इक्विसिटम का वेजिटेटिव पार्ट लिया था, स्पोरोफिटिक पार्ट लिया था और, अ, स्पोर्स के, अ, मैच्योर डेवलपमेंट ऑफ स्पोरेंजिया का पार्ट लिया था। आज हम लेक्चर फोर ले रहे, फोर्थ ले रहे हैं, जिसमें हम स्पोर के बारे में पढ़ेंगे, जर्मिनेशन ऑफ स्पोर के बारे में पढ़ेंगे और development of gametophyte, then sexual reproduction and development of the sexual organs. यहाँ मैंने कुछ डायग्राम्स बनाए हैं, आप उनको देखते रहिएगा और मैं आपको एक एक करके सारा कुछ समझाऊंगी, तो डायग्राम्स में आपको ज़्यादा अच्छे से समझ में आएगा। तो मैं सबसे पहले आपको स्पोर्स के बारे में बताना चाहूँगी कि स्पोर्स होते क्या हैं। जो स्पोर्स होते हैं वो मैंने पहले बता चुकी हूँ कि स्पोर्स जो है वो स्पोरेंजियम में बनते हैं और स्पोरेंजियम स्पोरोफिल के ऊपर बनता है। और, अ, Equisetum के अंदर जो स्पोर्स होते हैं वो होमोस्पोरस होते हैं। होमोस्पोरस मीन्स जब स्पोर्स सेम साइज और शेप का हो उसे होमोस्पोरस कहा जाता है। तो Equisetum के अंदर हम देखें, जो फर्स्ट डायग्राम है उसको देखिए आप कि जो म-, म-, बीजाणु जो होता है वो गोल होता है और एक केंद्रकीय एक न्यूक्लियस भी बना हुआ है, इसमें क्लोरोप्लास्ट भी प्रेजेंट होता है और इसकी जो भित्ति होती है वो चार परतों से बनी हुई होती है, चार सेकेंडरी कॉन्सेंट्रिक परतों से बनी हुई होती है। आप देखिए सबसे अंदर वाली जो भित्ति है, जो न्यूक्लियस, वैक्यूल और क्लोरोप्लास्ट को घिरे हुए है, उस भित्ति को एंडोस्पोर कहा जाता है। इस एंडोस्पोर के बाहर एक्सोस्पोर है और मैंने उसको, अ, एंटाइन या एक्साइन भी कह सकते हैं, उसको मैंने, अ, लेबल, लेबल भी किया है। और ये दोनों जो स्तर हैं, लेयर्स हैं, ये बीजाणु के जीव द्रव्य से बनते हैं और इन्हें ट्रू वॉल्स भी कहा जाता है। अब ये कुछ सेलुलोज की भी, ये सेलुलोज की भी बनी हुई होती हैं। जो बाह्य चोल होता है, एक्सोस्पोर होता है, वो बाह्य क्यूटिकल युक्त मध्य परत मिडिल लेयर से, मिडिल लेयर होती है। अब देखिए मैंने बना भी रखा है कि जो एक्सोस्पोर है उसके बाहर एक मिडिल लेयर है जो सेल्यूलोज की बनी हुई होती है। इस मिडिल, जो मिडिल लेयर है इसके बाहर एक और लेयर है जिसे एपिस्पोर कहा गया है। ये मध्य परत एपिस्पोर जो है ये पेरीप्लाज्मोडियल फ्यूल्स, अ, फ्लूइड से बनती है। तो ये सब आपका स्पोर्स के बारे में है। और, और भी अगर हम जानना चाहें तो, अ, एक चीज और हम देख सकते हैं कि जो स्प-, अ, एपिस्पोर जो होता है इसके अंदर, अ, एपिस्पोर के दो पट्टिकाएँ होती हैं, दो रिबन लाइक पट्टिकाएँ होती हैं, वो टूट जाती हैं। और इसका जो मध्य भाग है, देखिए आप तीसरे नंबर डायग्राम में जो मध्य भाग है वो स्पोर से जुड़ा रहता है। और इस तरह हमको बीजाणु के ऊपर, स्पोर के ऊपर चार पट्टिकाएँ नजर आती हैं। और इन पट्टिकाओं का जो सिरा होता है वो चम्मच के समान चौड़ा होता है थोड़ा सा। इन बीजाणु के बाहर जो पट्टिकाएँ हैं या लेयर्स हैं, इनको इलेटर्स कहा जाता है। और ये इलेटर्स ब्रायोफाइटा के समान नहीं होता है, समान नहीं होता है, डिफरेंट होता है। और क्या डिफरेंस है ये भी मैं आपको बताना चाहूंगी। जो Equisetum के जो स्पोर्स पर पाए जाते हैं इलेटर्स, वो सबसे बाहरी परत से बनते हैं और ये एपोस्पोर से बनता है, बाहरी परत एपोस्पोर से बनता है। परंतु जो ब्रायोफाइट्स हैं इनके अंदर कैप्सूल के में पाए जाने वाले इलेटर्स जो है वो बीजाणु की मातृ कोशिकाओं के बंद होकर के रूपांतरित हो जाता है। और दूसरा डिफरेंस और है इसके अंदर कि ये जो दो पट्टिकाओं के रूप में होता है, जिसका वो मैंने बताया था मध्य भाग हमेशा जुड़ा रहता है, चारों पट्टिकाएँ जो हैं वो मध्य, मध्य से स्पोर से जुड़ी रहती हैं और इनके किनारे जो होते हैं वो चपटे चम्मच के नुमा होते हैं। परंतु जो ब्रायोफाइट्स के लेटर्स होते हैं वो पतले होते हैं, लंबे होते हैं और किनारों से नुकीले भी होते हैं और इनके अंदर स्पाइरल थिकनिंग भी पाई जाती है। और टेरिडोफाइट्स के जो ये हैं इलेटर्स हैं, ये अगुणित होते हैं और ब्रायोफाइट्स के जो है वो द्विगुणित होते हैं। तो ये इलेटर्स के बारे में है। ये इलेटर्स जो होते हैं ये हाइग्रोस्कोपिक नेचर के होते हैं। जब हाइग्रोस्कोपिक में, हाइग्रोस्कोपिक मीन्स पानी एब्जॉर्ब करने वाले, तो जब तक नमी रहती है तब तक ये गीले हुए होते हैं और ये बीजाणु से लिपटे रहते हैं, जैसे कि मैंने सेकंड वाले डायग्राम में बताया है। और जब एनवायरनमेंट के अंदर ड्राइनेस आ जाती है या शुष्क हो जाता है, वायु शुष्क हो जाती है, उस समय ये इलेटर्स एकदम संकुचित हो जाते हैं, डिहाइड्रेटेड हो जाते हैं और संकुचित होकर के बाहर की तरफ फैल जाते हैं। अब अगर हम इन इलेटर्स के फंक्शन के बारे में जानना चाहें तो हम देखेंगे कि इनके फैलने से जो बीजाणु है उसका स्फुटन होता है, डिहाइसेंस होता है और इनकी गति के कारण बीजाणुओं का डिस्पर्सल भी होता है। इनकी गति से डिस्पर्स होते हैं, विकिरण होता है। और इन इनकी आर्द्रताग्राही प्रकृति बीजाणुओं के डिस्पर्सल में सहायक होती है। और गीले स्थान पर गिरने से बीजाणुओं की बॉयंसी क्षमता को कम कर देते हैं, मीन्स उत्प्लावनता को कम कर देते हैं। और इसके बॉयंसी से कम होने के कारण जो बीजाणु है वो जमीन पे स्थिर हो जाता है और अंकुरित हो जाता है।
हर एक बीजाणु के केंद्र में एक केंद्रक पाया जाता है और उसके चारों तरफ क्लोरोप्लास्ट उपस्थित होता है, जो कि मैंने फर्स्ट वाले डायग्राम में भी आपको बताया है। इसके अंदर ट्राइरेडिएट्स रिजेस भी पाई जाती हैं। और अगर हम देखें कि जो है दो प्रकार के बीजाणु, छोटे बीजाणु, अच्छा सॉरी, ये सारा कुछ मैंने आपको जो बताया ये स्पोर्स के बारे में बताया है। अब अगर हम पढ़ें तो हम देखेंगे कि ये बीजाणु का जर्मिनेशन ऑफ स्पोर पढ़ेंगे अब हम। तो जर्मिनेशन ऑफ स्पोर में अगर हम देखें तो बीजाणु जो हैं जब वो कर, एब्जॉर्ब कर लेते हैं मॉइस्चर को तो ये मुलायम हो जाते हैं और इनकी श्वसन दर अधिक हो जाती है, जिसके कारण ये पाँच से बीस दिन तक जीवित रह पाते हैं। परंतु बाद में जीवित रह पर बाद में अंकुरित नहीं हो पाते और अगर अनुकूल परिस्थितियां इन्हें मिल जाए तो शीघ्र ही दस से बारह घंटे के भीतर अंकुरित हो जाते हैं। अंकुरण के समय जो वैक्यूल्स होते हैं उनके अंदर छोटी-छोटी रसधानियां बन जाती हैं और क्लोरोप्लास्ट केंद्र के चारों ओर आ जाता है। और बीजाणु जो है उसके अंदर एक अनुप्रस्थ ट्रांसवर्स स्लिट बन जाती है, जिसमें से छोटी ये डेवलपमेंट में है, इधर साइड वाला डायग्राम देखिए, जिसमें से एक छोटी प्राथमिक मूलाभासी कोशिका जिसे हम कहेंगे प्राइमरी रेडियल सेल्स बनती है, छोटी जो नीचे की तरफ होती है और ऊपर की तरफ बड़ी प्राइमरी प्राइमरी प्रोथेलियल सेल्स बनती हैं। तो जो प्राइमरी प्रोथेलियल सेल्स होती है वो तो बड़ी फूली हुई होती है और उसके अंदर अच्छा छोटी जो राइजोडियल सेल्स हैं उनके अंदर क्लोरोप्लास्ट बहुत कम होता है या अनुपस्थित होता है और प्री प्रोथेलियल सेल्स के अंदर क्लोरोप्लास्ट बहुत कोशिका और क्लोरोप्लास्ट और उसके साथ साथ ऑयल के कुछ ड्रॉप्स भी पाई जाती हैं। जो प्राइमरी रेडियल सेल है उसके अंदर वो मूलाभास बनाती है, मीन्स रेडियल राइजोइड्स बनाती हैं और जो बड़ी कोशिका है उस वो प्लेन में विभाजित होती है और इस तरह बार बार विभाजित तल से विभाजित होकर के कई डिविजन्स होते हैं उसमें, तो एक चपटा और तश्तरी नुमा एक स्ट्रक्चर बनाते हैं जिसके अंदर कई फिलामेंटस ब्रांचेस भी निकली हुई होती हैं। ये एक कोशिका मोटी होती है ऊपर की सतह, जिसे प्रोथेलियल रीजन प्रोथेलियल सेल्स कहा जाता है। और जो नीचे का होता है वो उसे नीचे का जो प्राइमरी राइजोडियल सेल्स था वो राइजोडियल सेल बनाता है। प्रोथैलस, अब प्रोथैलस बन गया है, प्रोथैलियल सेल्स बन गए हैं सिंगल लेयर्ड, तो इसके अंदर प्रोथैलस की जो वृद्धि होती है वो एपिकल सेल के द्वारा होती है, जो हम देख चुके हैं। और बाद में क्या होता है, मेरिस्मेटिक मेरिस्मेटिक सेल्स बन जाते हैं, उनके द्वारा इनके अंदर वृद्धि होने लग जाती है। और एक मैच्योर प्रोथैलस की जो वृद्धि है वो मार्जिनल साइड में जो सीमांत मेरिस्टेम है उसके उसके डिवीजन से भी होती है। तो जब बीजाणु ये जो इनके जब खूब डिविजन्स हो जाते हैं तो ये एक पूरा प्रोथैलस बनता है, जिसके अंदर हम देखेंगे कि कई लोब्स, इधर अब प्रोथैलस का डायग्राम देखिए आप, उनके अंदर कई आपको ऊपर की तरफ लोब्स दिखाई दे रहे हैं। ये लोब्स होते हैं, ये हरे रंग के होते हैं लोब्स, मैंने मार्क भी किया है। और जो है स्पंजी, ऊपरी भाग स्पंजी भी होता है। जो प्रोस्टेट नीचे जो का जो भाग होता है, प्रोस्टेट भाग, वो हल्के पीले रंग का होता है और फैला हुआ होता है। और जो उस प्रोस्टेट के नीचे से रंगहीन राइजॉइड्स निकलती हैं, मूल, जिन्हें मूलाभास भी हिंदी में कहते हैं। जो ये जो प्रोथैलस है, युग्मक पादप है, ये छायादार नम स्थानों पे या नदियों के तालाबों के किनारे ज़्यादा अच्छे से पनपते हैं। और ये डॉर्सीवेंट्रल होता है और प्रोस्टेट होता है। और इसके अंदर अगर हम देखें, अगर हम इसका गैमेटोफाइट अगर देखें इसका, तो हम देखेंगे कि हल्के पीले रंग का, लाल रंग का तो नर युग्मक पादप पाया जाता है जो, और गहरे हरे रंग का इसके ऊपर मादा युग्मक पादप पाया जाता है। और अगर उभयलिंगशीय मीन्स मोनोइशियस है गैमेटोफाइट, तो उस पर पतली नर शाखाएं और मोटी गूदेदार जो मादा शाखा होती है वो मोटी गूदेदार फ्लैशी मादा शाखाएं डेवलप होती हैं। तो ये सारा कुछ आपके गैमेटोफाइट के बारे में है। इन गैमेटोफाइट्स पे देखिए मैंने मार्क भी किया है कि इनके लोब्स के बीच में एंथ्रीडिया, जिसको मेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन कहा जाता है, वो डेवलप होते हैं। और आर्किगोनिया जो फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन होते हैं वो थैलस के अंदर धंसे हुए होते हैं और वो भी लोब्स के जो है एक्सेल में ही पाया जाता है। तो ये सब कुछ था डेवलपमेंट ऑफ गैमेटोफाइट के बारे में। अब हम लेंगे सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के बारे में। जैसा कि मैं आपको प्रोथैलस में बता चुकी हूँ डायग्राम के थ्रू भी कि गैमेटोफाइट जब प्रोथैलस पूरा डेवलप हो जाता है, गैमेटो गैमेटोफाइट बनाता है, तो वो उसके अंदर एंथ्रोजॉइड्स और आर्किगोनिया बनते हैं। तो आर्किगोनिया का डायग्राम मैंने लास्ट के अंदर लास्ट के अंदर बताया आपको। आर्किगोनिया जो होता है वो एक फ्लास्क शेप स्ट्रक्चर का होता है, उसका नीचे का बेसल पार्ट बहुत गोल और बड़ा होता है और ऊपर ये एक सुराही के नल नेक के समान पतला और लंबा हो जाता है। इसके चारों तरफ ये नेक सेल से घिरा हुआ होता है और इसके अंदर जो नेक सेल्स हैं उनके अंदर नेक कैनाल सेल, क्योंकि वो कैनाल टाइप होती है, एक लंबी सुराही टाइप होती है, या आप सोचिए कि एक लंबा स्ट्रक्चर होता है, उसके अंदर जो सेल्स होते हैं उन्हें नेक कैनाल सेल्स कहा जाता है। और उस नेक कैनाल के सेल से जब अंदर की ओर जाते हैं हम आर्किगोनिया में, नीचे बेसल पार्ट जो बड़ा पार्ट है उसके अंदर दो सेल्स होते हैं, वेंट्रल कैनाल सेल छोटा और बड़ा एग सेल पाया जाता है। तो ये है एक आर्किगोनिया का स्ट्रक्चर। अब हम पढ़ेंगे डेवलपमेंट ऑफ आर्किगोनिया। तो इसका डेवलपमेंट कैसे होता है?
तो जो प्रोथैलस होता है, उसका जो ऊपरी भाग है लोब्स वाला, वहाँ पर सेल जो है वो अपने आप को आर्किगोनिया आर्किगोनिया बनाने के लिए तैयार करते हैं और उसको कहा जाता है, उस सेल को कहा जाता है आर्किगोनियल इनिशियल। इस आर्किगोनियल इनिशियल में एक ट्रांसवर्स डिवीजन होता है जिसमें प्राइमरी कवर सेल और सेंट्रल सेल बनते हैं। जो प्राइमरी कवर, ये मैं आपको चार्ट के द्वारा भी बता रही हूँ ब्लैक बोर्ड सॉरी बोर्ड पे, तो उससे भी आप समझ सकते हैं। तो जो प्राइमरी कवर सेल है उसके अंदर दो वर्टिकल डिविजन्स होते हैं और इन वर्टिकल डिवीजन से प्राइमरी नेक सेल बनते हैं। प्राइमरी नेक सेल बनने से लंबी नेक बनती है और इस प्राइमरी नेक सेल के अंदर अगेन डिविजन्स होते हैं जिससे चार या पांच सेल की हाइट का नेक आर्किगोनियम की नेक बन जाती है। अब मीनवाइल इधर सेंट्रल सेल जो है उसके अंदर ट्रांसवर्स डिवीजन होता है। ट्रांसवर्स डिवीजन से प्राइमरी नेक कैनाल सेल बनता है ऊपर की तरफ और दूसरा बनता है ventral canal cell. Primary neck canal cell जो है उसमें फिर ट्रांसवर्स डिवीजन होते हैं और जो पहले प्राइमरी कवर सेल से प्राइमरी नेक सेल्स जो बने थे वो उस उस पोर्शन में दो नेक कैनाल सेल कैनाल दो वो पहले नेक नेक सेल थे, अब उनके अंदर नेक कैनाल सेल बने हैं जो प्राइमरी नेक कैनाल सेल सेल से बनते हैं। और इधर जो वेंट्रल कैनाल सेल था उसमें अगेन ट्रांसवर्स डिवीजन होता है जो अनइक्वल होता है और इसके अनइक्वल में ऊपर की तरफ छोटा वेंट्रल कैनाल सेल बनता है और नीचे की तरफ बड़ा लार्ज बेसल एग सेल बनता है। तो this is all about the development of archegonia and archegonia and rest will take in the next lecture.